हेलो फ्रेंड्स, आज हम orange plum cake बनाने जा रहे हैं जो घर पे बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा बना है और ये मैंने कोलाज के द्वारा समझाने की कोशिश की और मेरा केक कितना सुंदर और अच्छा बना है। इसके लिए मैंने एक रात पहले तैयारी की थी। मैंने एक संतरे को छील कर और बीज निकाल कर मिक्सी में इसका पेस्ट बना लिया था। ये देखिए फ्रेंड्स, और इस पेस्ट में मुझे कुछ ड्राई फ्रूट्स, आप ड्राई फ्रूट्स अपनी मर्ज़ी से ले सकते हैं। मैंने खुबानी, डेट, किशमिश, काजू, बादाम, जो भी आपको पसंद हो वो कर सकते हैं। और चेरी, चेरी इसमें बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसमें किशमिश तो ज़रूर ही डालिएगा। आप किशमिश काली या भूरी कोई सी भी डाल सकते हैं। और इसको मैंने पूरी रात के लिए सोक होने दिया है, जिससे कि इन्होंने पूरा रस इसका एब्जॉर्ब कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, और ये बहुत ही अच्छे स्वाद देंगे। और अब हम चीनी को कैरामलाइज़ करेंगे। आप चाहें तो चीनी में पानी भी डाल सकते हैं, एक दो चम्मच, लेकिन मैंने इनको ऐसे ही कैरामलाइज़ किया है। थोड़ा सावधानी से पकाया है, धीमी आंच में इसको चीनी पिघलने दिए। थोड़ा टाइम लगता है लेकिन ये बहुत अच्छा स्वाद देती है। आप इसकी जगह पे ब्राउन शुगर भी इस्तेमाल में ले सकते हैं या गुड़ का पाउडर ले सकते हैं, कोको पाउडर ले सकते हैं, लेकिन मुझे ये केक इसी तरह बनाना था कैरेमलाइज़ करके। इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर और स्वाद आता है। तो मैं चीनी को पिघलने तक पका लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी चीनी, मैंने इसको बहुत धीमी आंच में ही पकाया है। तेज़ आंच में चीनी बहुत जल्दी जल जाती है। ये देखिए इसका कलर कितना सुंदर गोल्डन कलर आ गया है, पर अभी मुझे इसको और पकाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी हम इसको और पकाएंगे। मैंने करीब आधा कप चीनी ली है इसमें इसको कैरेमलाइज़ करने के लिए, क्योंकि आधी चीनी हम केक में पाउडर करके डालेंगे इसलिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इस स्तर तक आई है, इसका कलर कितना प्यारा आ गया है। ये देखिए, हम इसको इसको पकाने में मुझे हार्डली पाँच से दस मिनट ही लगे, क्योंकि चीनी बहुत जल्दी कैरामलाइज़ हो जाती है। बस थोड़ा सा ध्यान रखते हुए इसको पकाना पड़ता है। ये देखिए, अब इस स्तर, इस स्टेज पर आकर हम इसमें पाँच छः चम्मच गुनगुना पानी डाल देंगे, जिससे कि ये थोड़ा सा इसकी कंसिस्टेंसी ठीक हो जाए। और अब हम गैस को बंद करके इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। और ये हमारा कैरामलाइज पूरा तैयार है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पूरा ठंडा हो गया और इसका रंग भी कितना अच्छा है। इससे केक का कलर अच्छा आता है। और ये है मेरा मैदा है, मैंने मिल्क मेड लिया है, ये मेरे सोक किए हुए ड्राई फ्रूट्स हैं, ये दालचीनी, नटमेग पाउडर और छोटी इलायची है इसमें और लौंग है। इनको मैंने पीस लिया है, खरल में ही पीस लिया और मैदे के साथ बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा लेकर इनको दो से तीन बार छलनी में छान लिया है। ये फ्रेंड्स, मैंने इसमें थोड़ा सा दही लिया है काम में, आप चाहे तो मिल्क मेड भी ले सकते हैं। और इसमें मैंने पिसी चीनी और तेल डालकर इसको तेल या बटर आप कुछ भी ले सकते हैं, और इसको अच्छे से मैंने इसको फेंट लिया है। और इसमें थोड़ा सा ऑरेंज zest मिलाएंगे फ्लेवर के लिए। आप चाहे तो ऑरेंज zest ऑरेंज के जूस में भी मिला सकते हैं, लेकिन इस स्टेज पर हम मिलाएंगे तो इससे और भी फ्रेश खुशबू आएगी इसमें। और ये मैंने इनको अच्छे से फेंट लिया है और इनके अंदर मैंने ड्राई फ्रूट्स जो मैंने सोक किए थे वो और अपना कैरामलाइज मिला लिया है और इसको अच्छे से फेंट लिया है। इस बीच में मैंने एक पैन भी जिसमें मुझे केक बनाना है उसको ग्रीस कर लिया है। फ्रेंड्स, मैंने ऐसे ही एक, एक पैन ले लिया है, आप चाहे तो उसको कोई टिन भी ले सकते हैं। और ये मैदे वाले में हम इस घोल को मिला देंगे और इसको अच्छे से हम कंसिस्टेंसी चेक करेंगे और इसको बहुत ज़्यादा ना गाढ़ा रखेंगे ना बहुत पतला, इसको हमको गाढ़ा ही रखना है क्योंकि फ्रूट केक्स ज़्यादातर गाढ़े ही होते हैं, बहुत डेंस बनते हैं इसलिए। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको हमने पलट लिया है और इसको आपको ज़रूरत हो तो दो तीन चम्मच दूध मिला सकते हैं। और इसको मैंने पहले से गर्म की हुई एक कढ़ाई में नमक डाल के 10-15 मिनट गर्म कर लिया था उसको, उस पर रिंग रखकर उस पर मैंने ये केक टिन रख लिया है और इसको हम 50 से 60 मिनट के लिए पकाएंगे। आप इसको ओवन में 180 डिग्री पर 50 से 60 मिनट तक पका सकते हैं। मैं मैं इसी तरह पकाना पस, पसंद करती हूँ क्योंकि मुझे ये अच्छा लगता है। और इसको ठंडा करके हमने इसको डीमोल्ड कर लिया है। आप इसको चाकू या टूथपिक से चेक कर लें और इसको देखिए फ्रेंड्स, जब मैंने इसको देखा तो ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है। ये देखिए इसमें ड्राई फ्रूट्स भी दिखाई दे रहे हैं, इसका कलर कितना अच्छा आया है और पूरी किचन में दालचीनी, नटमेग की और इलायची की, लौंग की इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि मुझे तो देख के मज़ा आ गया। Thank you. आप भी बनाएं और मुझे बताएं कि कैसा बना है और मुझे अच्छा लगेगा आपके फीडबैक पाके। बहुत बहुत धन्यवाद।